hello students, आज के इस video में class 10 के फर्स्ट चैप्टर जो वास्तविक संख्या है इसके बारे में पढ़ेंगे। तो क्या आप जानते हैं वास्तविक संख्या क्या होता है? आपका चैप्टर का नाम है वास्तविक संख्याएं, तो इसके बारे में आपको जान लेना बहुत जरूरी है। तो देखिए वास्तविक संख्या क्या होती है। तो वास्तविक संख्या उस संख्या को कहेंगे जिसे नंबर लाइन पर दिखाया जा सकता है, अर्थात जितना भी नंबर है ये सभी वास्तविक संख्याएं होती हैं। तो जिसे हम संख्या रेखा पर दिखाते हैं उसे वास्तविक संख्या कहते हैं। देखिए संख्या रेखा क्या होता है, आप देखे होंगे कि ऐसे एक लाइन खींची होती है, इस पर आप मान लेते हैं यहाँ जीरो लिए और इधर आपको नेगेटिव में दिया होता है minus one, minus two, dot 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 dot, और आगे इधर होता है और इधर आपको पॉजिटिव में मिलेगा, राइट साइड पॉजिटिव में मिलेगा और लेफ्ट साइड नेगेटिव में मिलेगा। तो इसमें यहाँ क्या होता है कि यहाँ आपका प्राकृतिक संख्या भी है, पूर्ण संख्या भी है, परिमेय संख्या भी है और अपरिमेय संख्या भी है। तो दोस्तों वास्तविक संख्या ये सभी होते हैं, मतलब वास्तविक संख्या जो बना होता है परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, प्राकृतिक संख्या और जो नंबर होता है ये सभी मिलकर वास्तविक संख्याएं बनी होती है। तो इसी को हम वास्तविक संख्या कहते हैं। आपको इस चैप्टर में पढ़ना है यूक्लिड विभाजन। यूक्लिड विभाजन क्या होता है, इसमें कैसे क्वेश्चन बनेंगे, इसके बारे में देखिए। तो यूक्लिड विभाजन प्रेमिका में क्या होता है कि देखिए मान लेते हैं इसमें दो धनात्मक पूर्णांक दिया हुआ है, ए और बी, दो धनात्मक पूर्णांक दिया होता है। इसको क्या करना है, ए को डिवाइड करना है बी से, ए को डिवाइड करना है बी से। जब डिवाइड हम करेंगे तो यहाँ कुछ भागफल आएगा और नीचे इसके बाद कुछ जो डिवाइड करेंगे तो यहाँ कुछ शेषफल आएगा। मानते हैं शेषफल आर आया और जो भागफल आएगा वो जो है सो क्यू आएगा। देखिए इसमें क्या होता है यूक्लिड विभाजन प्रेमिका में, तो इसको हम ऐसे लिखेंगे जैसे देखिए ए बराबर बी क्यू प्लस आर, क्या लिखेंगे, ए बराबर बी क्यू प्लस आर. जैसे एक नंबर के साथ समझते हैं, जैसे मान लीजिए दो और सात दो संख्या दी हुई है। अब हमको इसमें क्या करना है, दो को सात में भागा लगाना है, तो लगाएंगे तो क्या होगा, दो तिहाई छः, बचा कितना एक। अब सात को हम ऐसे लिख सकते हैं, देखिए सात बराबर दो गुने तीन प्लस एक, दो तिहाई छः और एक सात। तो यही होता है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका। आपको इसी का प्रयोग करके चैप्टर में एक्सरसाइज में बनाना है। तो चलिए अब यहाँ से आपको हम एक्सरसाइज में लेके चलते हैं। लेकिन एक बात आपको ध्यान में रखना है कि जो आर होगा वो जीरो भी हो सकता है। आर जो होगा ये जीरो भी जीरो के बराबर या जीरो से बड़ा होगा। आर जो होगा वो जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर होगा, ठीक है। और बी से हमेशा छोटा होगा, बी से हमेशा छोटा होगा। छोटा होगा क्यों? देखिए बी यहाँ रहेगा और आर यहाँ है, तो जब छोटा रहेगा तब ना शेषफल बचेगा। यदि यही बड़ा रह जाएगा तो फिर यहाँ से भागा लगा देंगे। तो इसलिए ये हमेशा बी से छोटा और जीरो के बराबर या जीरो से बड़ा होगा। ये बात आपको ध्यान में रखना है। चलिए चैप्टर पर चलते हैं। चैप्टर शुरू करने से पहले आप बचपन में जरूर पढ़े होंगे एचसीएफ और एलसीएम। एचसीएफ और एलसीएम आप बचपन में निकालना जरूर सीखे होंगे। तो यहाँ आपको एचसीएफ और एलसीएम निकालना है, लेकिन यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके। तो देखिए कैसे होता है। इसमें देखिए आप Prashnavali 1.1 में जो आपका पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें लिखा हुआ है कि निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम का प्रयोग कीजिए। तो इसमें जो पहला का जो पहला क्वेश्चन है, इसमें लिखा हुआ है 135 और 225। अब इसका एचसीएफ ज्ञात करना है, लेकिन यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम का प्रयोग करके। तो देखिए इसमें कैसे लिखते हैं। इसमें सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा इसमें बड़ा कौन है, तो बड़ा कौन है तो 225, यहाँ, यहाँ ऐसे लिखिएगा, यहाँ 225 बड़ा है 135 से, ठीक है। अब, अब यहाँ पर लिखना है, अब 225 और 135 पर यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम प्रयोग करना है। इसके बाद इतना लिखने के बाद आपको क्या करना है, एक रफ एरिया बनाना है, एक रफ एरिया बनाना है। ये आपको एग्जाम में लिखना नहीं है, सिर्फ इसको इसलिए लिखना है ताकि हमको जो यहाँ क्वेश्चन बनाएंगे उसमें हमको लिखने के लिए सुविधा हो। देखिए अब हमको यहाँ क्या करना है कि 225 को भागा लगाना है 135 से, 135 से भागा लगाना कितना को, 225 से। तो जब इसको कितना बार लगाएंगे, देखिए एक टाइम जाएगा ये, एक बार में कितना हुआ 135, अब यहाँ इसको जब घटाएंगे तो कितना आएगा जीरो, बारह में कितना तीन, तो कितना बचा नौ। अब हो गया ये नब्बे, नब्बे हो। अब नब्बे से एक सौ पैंतीस में भागा लगाना है, तो देखिए अब यहाँ क्या होगा, एक बार में जाएगा यहाँ भी नब्बे, तो अब यहाँ कितना बचा पाँच, तेरह में चार, पैंतालीस बचा। अब ये नब्बे यहाँ उतर जाएगा यहाँ। अब नब्बे में भागा लगाना है पैंतालीस से, देखिए पैंतालीस दूना नब्बे, दो बार में गया और ये इसका यहाँ जो शेषफल जीरो हो गया। अब यहाँ क्या लिखना है ये देखिए, आप यहाँ लिखेंगे दो सौ पच्चीस को आप कैसे लिख सकेंगे, इस प्रकार लिखेंगे एक सौ पैंतीस गुने एक प्लस नब्बे, क्योंकि दो सौ पच्चीस जो है यहाँ एक सौ पैंतीस से जब डिवाइड किए तो एक बार में गया और नब्बे शेषफल बचा। उसके बाद आप एक सौ पैंतीस को उसी प्रकार लिख सकते हैं, नब्बे गुने एक प्लस, देखिए एक सौ पैंतीस को नब्बे गुने एक प्लस पैंतालीस। अब नब्बे को उसी प्रकार फिर लिख सकेंगे जिस प्रकार अभी इसको लिखे, नब्बे को क्या लिखे हम, पैंतालीस गुने दो प्लस जीरो। देखिए नब्बे को पैंतालीस गुने दो और यहाँ जो इसका शेषफल है वो जीरो है, तो इस प्रकार से आप इसको यहाँ लिख सकेंगे। अब यहाँ हमको एच सी एफ निकालना है तो लिखेंगे एच सी एफ किसका किसका, एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस का क्या होगा पैंतालीस, पैंतालीस, यही होगा आपका आंसर। यदि वीडियो समझ में नहीं आया तो एक बार और देख लीजिए, तो ये अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है एक सौ छियानवे और अड़तीस हजार दो सौ बीस, तो आपको उसी प्रकार से जिस प्रकार पिछले क्वेश्चन में लिखे कि यहाँ अड़तीस हजार दो सौ बीस बड़ा है एक सौ छियानवे से, ठीक है। अब एक सौ छियानवे और अड़तीस हजार दो सौ बीस पर यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम का प्रयोग करना है, ठीक है। इस प्रकार लिखने के बाद आपको फिर पर एक रफ एरिया बनाना है, रफ एरिया बनाना है और आपको यहाँ अड़तीस हजार दो सौ बीस को डिवाइड करना है एक सौ छियानवे से, ठीक है। तो फर्स्ट बार में एक बार में जाएगा एक सौ छियानवे, उसके बाद क्या बचा यहाँ बारह में छः, छः बचा यहाँ सात, सत्रह में नौ, आठ, उसके बाद यहाँ बचा दो, दो में एक, एक, और उसके बाद जो यहाँ दो उतर जाएगा। अब जाएगा ये नौ बार में, नौ बार में होगा सत्रह सौ चौसठ, सत्रह सौ चौसठ लिखने के बाद अब इसको यहाँ से घटाएंगे, बारह में चार, आठ, बचा यहाँ पाँच, पंद्रह में छः नौ, अब इधर क्या हो गया, इधर जीरो हो गया। अब फिर ये जो आपका यहाँ जीरो उतरेगा, अब ये आपका पांच बार में नौ सौ अस्सी आ जाएगा। देखिए नौ सौ अस्सी आ जाएगा। अब यहाँ इसका जो होगा शेषफल जीरो होगा। अब कहिएगा सर आप यहाँ इसको इससे भागा नहीं किए, यहाँ इसलिए नहीं किए क्योंकि हर कंडीशन में जो मेरा यहाँ जो शेषफल आ रहा था वो इससे बड़ा आ रहा था, तो हमको जब तक बड़ा आते जाएगा यहीं से डिवाइड इसको करते जाएंगे, जब तक ये छोटा नहीं आएगा तब तक इसको हम नेक्स्ट स्टेप में नहीं बढ़ेंगे। तो इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, अड़तीस हजार दो सौ बीस को एक सौ छियानवे गुने एक सौ पंचानवे प्लस जीरो, इसलिए इसका जो एच सी एफ होगा वो एक सौ छियानवे ही होगा। H C F, H C F अड़तीस हजार दो सौ बीस और एक सौ छियानवे का होगा कितना, एक सौ छियानवे। ये आपका होगा आंसर।
उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में इसके नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।